बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं cook with Shagufta. आज मैं बहुत ही मज़े की रेसिपी लेकर आई हूँ। मैं बना रही हूँ aloo gosht, जो कि मैं देसी स्टाइल में बनाऊँगी और बहुत ही आसानी के साथ और इजी और बहुत ही कम टाइम में ये तैयार हो जाएगा। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं और वीडियो को स्किप किए बगैर पूरा देखिएगा। पतीले में एक कप घी डाल रही हूँ और साथ ही इसमें डेढ़ किलो मैं mutton डाल रही हूँ। तीन अदद बारीक स्लाइस कटिंग किया हुआ प्याज डाल रही हूँ। हाफ टी स्पून काली मिर्च डाल रही हूँ। हाफ टी स्पून लौंग डाल रही हूँ। एक अदद दालचीनी की स्टिक डाल रही हूँ। एक अदद बड़ी इलायची डाल रही हूँ। वन टेबल स्पून लहसुन की पेस्ट डाल रही हूँ। हाफ टेबल स्पून चॉप किया हुआ अदरक डाल रही हूँ। टू टेबल स्पून पिसी हुई लाल मिर्च डाल रही हूँ। हाफ टेबल स्पून नमक डाल रही हूँ। हाफ टी स्पून हल्दी डाल रही हूँ। वन टीस्पून पिसा हुआ धनिया डाल रही हूँ। तकरीबन डेढ़ गिलास में इसमें पानी डाल रही हूँ। सारे मसाले और गोश्त को हम अच्छी तरह से हिलाएंगे ताकि सारे मसाले मिल जाएं गोश्त में। अच्छे तरीके से सारे मसाले मिल गए हैं। अब मैं इसे ढककर रख रही हूँ तकरीबन आधे घंटे के लिए। जब तक गोश्त गल जाएगा फिर मैं आपको दिखाती हूँ। आधा घंटा हो गया है और खुशबू तो बहुत ही मज़े की आ रही है और गोश्त भी बहुत अच्छी तरह से गल चुका है। अब मैं इसको भूनूंगी। भूनने से पहले मैं इसमें आलू डालूंगी। एक किलो मैं इसमें आलू डाल रही हूँ। आलू को मैंने छोटे-छोटे पीस में काट लिया है। अब बहुत अच्छी तरह से हम भूनेंगे। और आपने देखा होगा कि मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से आसानी के साथ इसे रख लिया था। बस सारा कुछ एक साथ डाल दें और आखिर में इसे भून लें। mutton को भूनते हुए पाँच मिनट हो गए हैं। अब पाँच मिनट बाद मैं इसमें डाल रही हूँ फोर टेबल स्पून दही। दही को मैंने अच्छी तरह से फेंट लिया था पहले से ही। अब दही डालने के बाद हम दस मिनट तक मज़ीद भूनेंगे। mutton को मैंने बहुत अच्छी तरह से भून लिया और ये देखें ऑयल भी छोड़ दिया है aloo gosht ने। अब मैं इसमें पानी डालूंगी। तकरीबन डेढ़ गिलास मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। अब मैं दस मिनट के लिए ढककर रख रही हूँ जब तक आलू अच्छी तरह से गल जाएंगे, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। आलू बहुत अच्छी तरह से गल चुके हैं और खुशबू तो बहुत ही मज़े की आ रही है।
अब आखिर में मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ टेबल स्पून पिसा हुआ धनिया, वन टीस्पून पिसा हुआ गरम मसाला डाल रही हूँ। बस अच्छी तरह से हिला लेंगे चम्मच को और हमारी aloo gosht ka salan तैयार हो चुका है। अब मैं डिश आउट करती हूँ। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही मज़े का तैयार हुआ है aloo gosht। आप भी इसी तरीके से अपने घर में एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर रेसिपी पसंद आए तो LIKE कर दिया करें, आगे SHARE कर दिया करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो देखने का शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।